देखो ये इंडोनेशिया के लोग हैं जो समुद्र किनारे आई बड़ी सी शार्क को पकड़ कर ले जा रहे हैं क्योंकि इंडोनेशिया में शार्क का मांस बहुत ज्यादा खाया जाता है। इसी वजह से ये लोग समुद्र किनारे आई किसी भी शार्क को पकड़ लेते हैं। साथ ही Indonesia Shark के फिन्स एक्सपोर्ट करने में सबसे टॉप पर हैं, जिसमें ये लोग पहले तो शार्क को समुद्र से पकड़ लेते हैं और फिर इनके फिन को काट कर महंगे दामों में बेच देते हैं।